हाय एवरीवन, सो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा, आज हम पढ़ने वाले हैं Ancient history के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड ये पार्ट टू है और इस पार्ट में जितने भी क्वेश्चंस रह गए हैं इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो देखिए लास्ट टाइम जहाँ तक हमने पढ़ा था वो थी बौद्ध समितियाँ। अब इसके आगे का हम कवर करते हैं फटाफट से। सो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, the first ruler of Magadh from the Haryanka dynasty was. Haryanka वंश से मगध का पहला शासक था। तो देखिए पहला शासक कौन था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि बिंबिसार। ओके, तो देखिए जो मगध डायनेस्टी थी उसकी तीन मेन डायनेस्टी हुई थी, उसके अंदर कौन कौन सी, Haryanka dynasty, Shishunaga dynasty and Nanda dynasty. ठीक है, तो मगध जो पूरा साम्राज्य था उसमें तीन मेन डायनेस्टी आई थी, Haryanka dynasty, Shishunaga dynasty and Nanda dynasty. Okay, और इस क्वेश्चन का आगे हम ट्रिक भी देख लेंगे कि किस तरीके से हमें वंश याद रखना है। ओके, तो अभी आपको याद रखना है तीन मेन डायनेस्टी थी, Haryanka dynasty, Shishunaga dynasty and Nanda dynasty. Okay, तो देखिए हर्यक वंश को जिसने फाउंड किया था वो कौन था, बिंबिसार, जो फर्स्ट रूलर था। और इसकी जो कैपिटल थी, इसने जो अपनी कैपिटल बनाई थी वो कौन सी बनाई थी, राजगीर। ओके, तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ना आपको बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, और देखिए दूसरा जो था इसका मेन शासक कौन था, अजात शत्रु। और इसका जो निक नाम दिया था वो क्या दिया था, उदायन। ओके, तो अजात शत्रु को उदायन भी कहा जाता था और इसने अपनी कैपिटल रखी थी क्या, पाटलिपुत्र। ठीक है, तो देखिए हर्यक वंश का जो फाउंडर था बिंबिसार, जब ये राजा था तो इसने अपनी कैपिटल रखी थी राजगीर। ओके, और जब अजात शत्रु बना जिसका निकनेम था उदायन, तब कैपिटल कौन सी हो गई थी, तो पाटलिपुत्र हो गई थी। ठीक है, अब देखिए दूसरा जो शासक आता है कौन, देखिए दूसरा जो वंश आता है वो है शिशुनाग वंश। ओके, और इसका फाउंडर कौन था, तो शिशुनाग ही था। ठीक है, शिशुनाग वंश का शिशुनाग फाउंडर। ठीक है, इसके बाद आता है इसके शिशुनाग वंश में ही एक और राजा कालाशोक। ओके, तीसरा देखिए नंद वंश, और नंद वंश का फाउंडर कौन है, महापद्मानंद। ओके, जो मोस्ट पावरफुल राजा था नंद वंश का। सबसे लास्ट जो था घनानंद था, और घनानंद को ही चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था। ठीक है, तो ये पूरा फ्रेम आपने पहले भी पढ़ा होगा तो याद आ गया होगा। ठीक है, रिवाइज भी हो जाएगा और जो पहली बार पढ़ रहा है ना उसको भी बहुत अच्छे से क्वेश्चंस के थ्रू एंड थ्योरी के थ्रू बहुत अच्छे से याद हो जाएगा, समझ भी आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए Ajatashatru a ruler of the Haryanka dynasty was the son of. अभी हमने पढ़ा तो देखिए हर्यक डायनेस्टी का अजात शत्रु ना किसका बेटा था, तो देखिए हर्यक वंश का जो फाउंडर था बिंबिसार। ओके, तो बिंबिसार का बेटा कौन था, अजात शत्रु। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर यानी कि Bimbisara. Right, next question is was the capital of Magadh before the fourth century. तो डैश चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले मगध की राजधानी थी। ओके, तो मगध राजधानी क्या थी, मगध की राजधानी क्या थी चौथी शताब्दी तक। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, राजगृह। ओके, तो आपको याद रखना है चौथी शताब्दी में मगध की राजधानी कौन थी, राजगृह। ओके, और अभी देखिए हमने पीछे पढ़ा था कि राजगृह या राजगीर, ओके, कौन से वंश की कैपिटल थी, तो हर्यक वंश की थी। तो आपको याद रखना है चौथा जो यहाँ पर पूछ रहा है चौथा शताब्दी यानी कि किससे रिलेटेड है, हर्यक वंश से। ओके, तो फाउंडर बिंबिसार और कैपिटल राजगीर, ठीक है, तो राजगीर यानी कि राजगृह भी उससे बोला जाता है, तो आपको ऐसे याद रखना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who was defeated by Alexander in the battle of Hydaspes. तो देखिए हमने ये बैटल पहले भी पढ़ा था। ओके, तो अलेक्जेंडर यानी कि सिकंदर ने किसको हराया था, यानी कि पोरस को हराया था। ओके, तो ये बात आपको याद रखनी है। तो ये बैटल हुआ था between Alexander and king Porus के बीच में 326 बीसी में। ओके, कहाँ पर, रिवर झेलम, इसलिए इसको पहला इसका नाम था वितस्ता, तो वितस्ता का युद्ध भी इसको कहा जाता है और हाइडेस्पे का युद्ध तो कहा ही जाता है, ठीक है। तो अलेक्जेंडर ने किसको हराया था, पोरस को हराया था। ओके, तो आपको याद आ गया होगा, ये क्वेश्चन हमने पार्ट वन में भी पढ़ा था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ से देखिए हम मौर्य पीरियड के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो अगला क्वेश्चन है, who among the following king founded the Maurya empire in ancient India. तो निम्नलिखित में से किस राजा ने प्राचीन भारत में मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी? तो देखिए किसने स्थापना की थी मौर्य साम्राज्य की, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। ओके, और ये क्वेश्चन तो बहुत फेमस है, आप लोग को याद भी आ गया होगा और आप लोग ने पढ़ा भी होगा, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य जो था उसने घनानंद को हराया था। ओके, तो जो नंद वंश का लास्ट शासक था घनानंद, उसको हरा के चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य डायनेस्टी की स्थापना की थी, ठीक है। तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य के बाद इसके बाद हम पढ़ते हैं बिंदुसार को, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था बिंदुसार। बिंदुसार के बाद जो राजा हम पढ़ते हैं मौर्य डायनेस्टी में वो कौन है, अशोक, इंपॉर्टेंट। अशोक के बाद हम बृहद्रथ के बारे में पढ़ते हैं जो लास्ट राजा था मौर्य डायनेस्टी का, ठीक है। तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य जो था इसने 305 बीसी में वॉर किया था किसके साथ, सेल्यूकस निकेटर के साथ, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य जीत गया था। और फिर इसने क्या किया, जो सेल्यूकस निकेटर की जो बेटी थी, क्या नाम था, हेलेना, इसके साथ चंद्रगुप्त मौर्य की शादी हो गई थी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है चंद्रगुप्त मौर्य से। अब देखिए चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा रिलीजन अपनाया था, तो ये जैन धर्म को मानते थे। और जब ये अपने लास्ट दिनों में थे, यानी कि जब धीरे धीरे ये इनकी जो शक्तियाँ थी कम होने लगी खुद की पर्सनली, तो इनका जो लास्ट दिन था ना, तो इन्होंने कहाँ पे बिताया, तो श्रवण बेलगोला एक जगह है मैसूर कर्नाटका में। ओके, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में, ओके, अपने लास्ट डेज में कहाँ पर अपना जीवन व्यतीत किया, तो आपको याद रखना है श्रवण बेलगोला जो मैसूर कर्नाटका में है। और चंद्रगिरी नामक पर्वत के पास इन्होंने संलेखन पद्धति द्वारा अपने जो प्राण थे, ठीक है, इसको इन्होंने त्याग कर दिया। ओके, तो ये important point related to Chandragupta Maurya आपको याद रखना है। Next question is Chandragupta Maurya was the ardent follower of, तो चंद्रगुप्त मौर्य किसके प्रबल अनुयायी थे? तो देखिए ये किसको मानते थे, जैनिज्म को मानते थे। ओके, सो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जैनिज्म। अब देखिए यहाँ पर अभी हमने पढ़ा चंद्रगुप्त के बारे में। अब देखिए चंद्रगुप्त का बेटा कौन था, बिंदुसार था, जिसको क्या कहा जाता था, अमित्रघात के नाम से ये प्रसिद्ध था, ठीक है। तो बिंदुसार को क्या बुलाया जाता था, अमित्रघात। और अमित्रघात का मतलब क्या होता है, शत्रुओं को नाश करने वाला। ओके, तीसरा देखिए बिंदुसार का बेटा आता है अशोक। ओके, और अशोक ने लड़ा था कलिंग वार 261 बीसी में।
राइट। और अशोक को ही ना क्या कहा जाता था, सेकंड बुद्धा भी कहा जाता था। ऐसा इसलिए कहा जाता था क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा काम किए, ओके, बौद्ध रिलीजन से रिलेटेड, और इसने बौद्ध रिलीजन को अपना लिया था कलिंग वॉर के बाद, ओके। तो कलिंग वॉर एक ऐसा वॉर है ना जिसने अशोक की पूरी लाइफ को चेंज कर दिया था, ठीक है। पहले ये बहुत ज़्यादा क्रूर था, बट कलिंग वॉर के बाद इसने देखा कि लोग इतने ज़्यादा मर गए हैं, तो इसका पूरा हृदय ही परिवर्तन हो गया, तो ठीक है। तो लाइफ चेंज कब हुआ अशोक का? कलिंग वॉर के बाद। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो रिलीजन कौन सा अपनाया था अशोक ने? बौद्ध, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा रिलीजन अपनाया? जैन, और अशोक ने अपनाया बौद्ध को, ठीक है। लास्ट देखिए बृहद्रथ, यानी कि maurya vansh का लास्ट शासक था बृहद्रथ, ओके। इसको हराया था देखिए किसने, पुष्यमित्र शुंग द्वारा इसकी हत्या कर दी गई थी। और इसके बाद maurya vansh के बाद एक नया जो वंश था वो उभर के आया, क्या नाम था उसका? shung vansh, ठीक है। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did Chandragupta Maurya spend his last day. तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ पे गुजारे थे? तो अपने अंतिम दिन कहाँ पे गुजारे थे? तो अभी हमने पढ़ा कर्नाटका मैसूर यानी कि श्रवणबेलगोला में, तो option D is the correct answer, right. Next question देखिए, a type of court called Kantak Shodhan was prevalent in the empire. तो कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन साम्राज्य में था। तो देखिए कौन से साम्राज्य में एक कंटक शोधन नाम का एक न्यायालय था, यानी कि बोले तो कोर्ट, ओके। तो कौन से राज्य में यानी कि कौन से साम्राज्य में फेमस था? तो ऑप्शन डी हो जाएगा मौर्य साम्राज्य में, ठीक है। तो कंटक शोधन एक न्यायालय है, एक कोर्ट टाइप है, ये फेमस था कौन से साम्राज्य में? मौर्य। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर, राइट। अब देखिए जो रूलर्स है ना, इनको हम कैसे याद रखेंगे कि कौन सा रूलर कब आया। तो देखिए एक ट्रिक है, ओके। तो देखिए ट्रिक क्या है, हसीना मासुका एंड सेवन, अभी आपको याद हो जाएगा, ठीक है, किस तरीके से रिलेट करना है। ट्रिक क्या है, हसीना मासुका, कैसे याद रखना है? तो देखिए सबसे पहले आया मगध का हर्यक वंश, ठीक है। स से हो जाएगा, सी से हो जाएगा शिशुनाग वंश, न से हो जाएगा नंद वंश, मा से हो जाएगा maurya vansh, सु से हो जाएगा shung vansh, क से हो जाएगा कर्णव वंश, और प्लस यहाँ पे सेवन लिखा है ना, तो सात क्या है, सात वाहन वंश, ठीक है। हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश तक ये क्या डिनोट करते हैं, मगध के साम्राज्य को, ठीक है। तो इस ट्रिक से ना आप बहुत इजीली याद कर सकते हो सारे जो वंश है, कौन कौन से वंश आए थे, हसीना मासुका सेवन, ठीक है। इस तरीके से आपको याद रखना है, okay. Next question is, who among the following was the first scholar to decipher for the Ashokan edict. तो निम्न में से कौन अशोक के अभिलेख को समझने पढ़ने वाला पहला विद्वान था, ठीक है। तो जो अशोक के अभिलेख थे ना, उसको पढ़ने वाला पहला विद्वान कौन था, ओके। तो पहला विद्वान कौन था, James Prinsep. So correct answer हो जाएगा ऑप्शन सी, जेम्स प्रिंसेप।
ओके, सो अशोक का जो अभिलेख था उसको पढ़ने समझने वाले पहले विद्वान कौन थे? तो जेम्स प्रिंसेप थे। अब देखिए कैसे याद रखना है ना कि अब अशोक के जो अभिलेख उन्होंने पढ़ लिए होंगे ना, तो इन्होंने क्या लिए, पैसे लिए, है ना। तो बस आपको रिलेट करना है, अशोक के अभिलेख पढ़ने के लिए उन्होंने पैसे लिए, तो पैसे प्रिंसिपे, पैसे प्रिंसिपे, तो कौन हो जाएंगे? जेम्स प्रिंसेप। ओके, ऐसे आपको याद रखना है। Next question is what was the name of a king Ashoka's daughter whom he appointed to carry out the duties of Buddhist missionary? तो राजा अशोक के उस पुत्री का नाम क्या था जिसने एक बुद्ध मिशनरी के कर्तव्यों को निभाने की जिम्मेदारी दी थी? ठीक है, तो राजा अशोक की बेटी कौन थी? तो संघमित्रा। सो ऑप्शन सी हो जाएगा संघमित्रा। तो आपको याद रखना है अशोक के संग इन्होंने काम किया, तो संघमित्रा उनकी बेटी। ओके, तो ऐसे आपको रिलेट करके याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कलिंग का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? In which year was the war of Kalinga fought? तो देखिए ये युद्ध तो बहुत ज़्यादा फेमस है। ओके, तो इसका डेट तो आपको बिल्कुल रट लेना है 261 BC। Okay, so option B हो जाएगा 261 BC, right. Next question is, Sarnath में पाए जाने वाले मौर्य स्तंभ के शीर्ष को डैश के नाम से जाना जाता है। The top of the Mauryan pillar found at Sarnath is known as. तो क्या कहा जाता है इसको, जो सारनाथ में मौर्यन पिलर पाया जाता है? तो option D is the correct answer, यानी कि सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष, lion four headed pillar top. So option D हो जाएगा करेक्ट आंसर, राइट। सो देखिए अभी हमने पीछे पढ़ा था सारे जो राजवंश थे मगध के, मौर्य के। ओके, अब इसके आगे के जो इम्पोर्टेंट और जो शासक हैं इनके बारे में हम इम्पोर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। तो देखिए अभी हमने पढ़ा था कि मौर्य साम्राज्य का जो लास्ट रूलर था वो कौन था? बृहद्रथ था, ठीक है। इसकी हत्या कर दी किसने? तो इसकी हत्या कर दी किसने? पुष्यमित्र शुंग ने। और शुंग ने ही फिर स्थापना किया किसका? शुंग वंश का, ठीक है। तो शुंग वंश का फाउंडर कौन है? पुष्यमित्र शुंग है। ओके, अब देखिए जो पुष्यमित्र शुंग ये तो फाउंडर था, फिर शुंग वंश का जो लास्ट शासक था कौन था? देवभूति, ठीक है। तो शुंग वंश का लास्ट शासक कौन था? देवभूति था। ओके, इसकी भी हत्या हो जाती है और इसकी हत्या कौन करता है? कर्णव वंश, ठीक है। और इसकी हत्या होने के बाद कौन सा वंश आता है? फिर कर्णव वंश आता है, ठीक है। कर्णव वंश देखिए, कर्णव वंश के बाद फिर कौन सा वंश आता है? तो सातवाहन वंश आता है। तो हमने हसीना मासुका से पढ़ा था ना, तो मासुका, तो सु यानी कि शुंग वंश, क यानी कि कर्णव वंश, ठीक है। कर्णव वंश के बाद फिर प्लस सेवन यानी कि सातवाहन वंश, और सातवाहन वंश के बाद कौन इसका फाउंडर होता है? तो सिमुक सातवाहन जो है इसका फाउंडर होता है, ठीक है। तो सात वंश का फाउंडर कौन है? सिमुक सातवाहन, ठीक है। इजी है, याद हो जाएगा क्योंकि इसके नाम में भी सातवाहन आ रहा है, सिमुक सातवाहन, ठीक है।
एंड देखिए सातवाहन वंश का जो लास्ट बिल्कुल पावरफुल रूलर था, यानी कि इंपॉर्टेंट रूलर था, वो कौन था? यज्ञ श्री सतकर्णी, ठीक है। तो लास्ट रूलर सातवाहन वंश का कौन था? यज्ञ श्री सतकर्णी, ठीक है, याद रखना है आपको। तो अब सातवाहन वंश के बाद कौन कौन से रूलर आ जाते हैं? तो देखिए सातवाहन वंश के बाद आ जाता है विदेशी अटैक हो जाता है, ठीक है, फिर इंडो ग्रीक यूनानी आ जाते हैं, फिर शक आ जाता है और फिर आ जाते हैं कुषाण, ठीक है। तो कुषाण भी जो है विदेशी भी इनको माना जाता है क्योंकि ये बाहर से आए थे, ठीक है। तो विदेशी अटैक हो जाता है इंडो ग्रीक का, शक का, कुषाण का। और कुषाण का ना जो इम्पोर्टेंट राजा है कनिष्क, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए कैसे हमें क्या क्या पढ़ना है इसके बारे में। तो कुषाण जो है ना, कुषाण वंश, तो इसका जो शासक है एक फेमस कनिष्क, ठीक है। इसने स्टार्ट किया था शक संवत, भारत का जो एक राष्ट्रीय संवत है, ठीक है। तो भारत का जो प्रेजेंट में राष्ट्रीय संवत है ना, शक संवत, तो इसकी खोज किसने की थी, कौन इसको लेके आया था? तो कनिष्क इसको लेके आया था, ठीक है। और देखिए कुषाण वंश जो है, जिसे कुषाण वंशी राजा कनिष्क ने 78 ईस्वी में शुरू किया था, ठीक है। तो 78 ईस्वी में जो कनिष्क राजा थे कुषाण वंश के, उन्होंने इसको स्टार्ट किया था, ठीक है। अब देखिए कनिष्क के बारे में हम और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं कि इन्होंने ही फोर्थ बौद्ध सभा भी ऑर्गेनाइज की थी, ठीक है। फोर्थ बौद्ध सभा ऑर्गेनाइज की थी किसने? कनिष्क ने, अगर आपको याद होगा पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था, ठीक है। एंड देखिए एक थे वसुमित्र जो famous Buddhist and philosopher and writer थे उस टाइम के, जो कंटेम्प्रेरी थे किसके? कुषाण एम्परर कनिष्क के, ठीक है। तो कनिष्क के कंटेम्प्रेरी कौन थे? वसुमित्र थे, जो फेमस फिलोसफर एंड राइटर थे, ओके। कनिष्क के देखिए राजकवि थे एक अश्वघोष, जिन्होंने लिखी थी बुद्ध चरित, ठीक है। तो अश्वघोष की बुक है बुद्ध चरित, ये आपने पढ़ा भी होगा, ओके। चरक थे जो कौन थे? एक राजवैद्य थे, तो किसके टाइम पीरियड में थे? तो कनिष्क के टाइम पीरियड में थे, राजवैद्य यानी कि डॉक्टर थे, ओके। गांधार आर्ट स्टार्ट किया था किसने? कनिष्क ने ही। प्योरेस्ट जो गोल्ड कॉइन थे ना, वो किसके टाइम पे ही स्टार्ट हुए थे? कनिष्क के। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है रिलेटेड टू कनिष्क आपको याद रखना है। Purest coin, Gandhara art, Charak, Ashvaghosha, ठीक है, यानी कि कनिष्क के राजकवि थे अश्वघोष, जिन्होंने बुक लिखी थी कौन सी? बुद्ध चरित। वसुमित्र चौथी बौद्ध सभा में पार्टिसिपेट किया था, यानी कि चौथी बौद्ध सभा में इन्होंने बौद्ध रिलीजन को संरक्षण दिया था, राइट। तो आपको ये याद रखना है। और शक संवत जो भारत का एक राष्ट्रीय संवत है, किसने ही स्टार्ट किया था? तो कनिष्क ने स्टार्ट किया था 78 ईस्वी में, ओके। तो ये बहुत अच्छे से ना आपको याद रखना है। और देखिए यहीं से ना, ना पॉजिटिव नंबर लाइन की भी ना स्टार्ट हो जाता है। पहले तो हम लोग ईसा पूर्व में पढ़ते हैं, फिर धीरे धीरे फिर हम एडी की तरफ आ जाते हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपको, राइट। और देखिए गोल्ड के कॉइन चलाए थे, ठीक है, तो ये भी बात आपको याद रखना है। Next question is in which of the following states are the Son Bhandar caves located. तो सोन भंडार गुफा निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो कौन से राज्य में स्थित है? तो देखिए सोन यानी कि बिहार, ओके। तो ज़्यादा सोने वाले वैसे ही हार जाएंगे, तो बिहार, सो ऑप्शन बी हो जाएगा बिहार, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gandhara art is the combination of. तो गांधार कला जो है किन दो कलाओं का संयोजन है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। तो कौन सी दो कलाओं का संयोजन है? इंडो और ग्रीक, ठीक है। तो इंडो यूनानी जो कला है ना, इसी का मिक्सचर है गांधार कला। सो ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer, right. Next question is Gandhara कला शैली डैश राजवंश के तहत विकसित हुई थी। अब गंधार आर्ट जो है ना, ये कौन से राजवंश के टाइम विकसित हुई थी? तो अभी हमने पढ़ा था, सो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, यानी कि Kushan, right. Next question is Satavahana साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो who was the founder of Satavahana empire. तो सातवाहन एम्पायर का फाउंडर कौन था? तो कौन था फाउंडर? तो Simuka Satavahana. So option C हो जाएगा करेक्ट आंसर, अभी हमने इसको पढ़ा था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज इलाहाबाद स्तंभ के शिलालेख में किसकी उपलब्धियां वर्णित है? तो whose achievements are mention in the Allahabad pillar inscription. Okay, तो इलाहाबाद का पिलर है उसमें किसकी उपलब्धियां वर्णित है? ओके, तो किसकी उपलब्धियां वर्णित है? समुद्रगुप्त की, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, राइट। निम्नलिखित में से किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? अब किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को ही कहा जाता है। तो देखिए समुद्रगुप्त गुप्ता पीरियड से जुड़े हुए थे, ठीक है। तो अभी हम गुप्ता पीरियड को भी आगे पढ़ने वाले हैं। ओके, हम पढ़ेंगे गुप्ता पीरियड के बारे में। तो देखिए गुप्ता पीरियड को कहा जाता है गोल्डन एज इंडिया का, और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोल्डन एज कौन से पीरियड को कहते हैं? तो गुप्ता पीरियड को कहते हैं, ठीक है, यानी कि गुप्त साम्राज्य। ओके, गुप्त साम्राज्य को किसने फाउंड किया था? तो श्री गुप्त ने। और श्री गुप्त का चाइल्ड कौन था? घटोत्कच, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि श्रीगुप्त का बेटा कौन था? तो घटोत्कच। चार ऑप्शन दिए रहते हैं, तो आपको याद रखना है घटोत्कच, ठीक है। इसके बाद देखिए चंद्रगुप्त फर्स्ट आता है, जिसको निकनेम दिया था महाराजा अधिराज, ठीक है। तो चंद्रगुप्त यानी कि महाराजा अधिराज, ओके। और इन्होंने ही स्टार्ट किया था गुप्त संवत 319 एडी में। तो देखिए यहाँ से ना फिर हम लोग ईसा पूर्व से एडी की तरफ बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपको कि जैसे ही विदेशी आक्रमण आने लगते हैं धीरे धीरे, उसके बाद ना हम धीरे धीरे ईसा पूर्व से पीछे हटते हटते एडी में आ जाते हैं। तो ये बात भी आपको याद रखना है, ओके। और चंद्रगुप्त फर्स्ट को महाराजा अधिराज भी कहा जाता है, निकनेम था। इसके बाद देखिए समुद्रगुप्त, जिसको नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, और समुद्रगुप्त को देखिए नेपोलियन कहा जाता है। कैसे हमें याद रखना है? समुद्र लिखा है ना, तो समुद्र को देखिए नापना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, तो नाप यानी कि नेपोलियन, ओके। सो समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है। और इसका जो निक नाम है ना वो कवि राज भी है, क्योंकि कुछ कॉइन्स मिले थे जिसमें बीणा बजाते हुए ना फोटो देखने को मिलता है, तो इसका ये अंदाज़ा लगाते हैं कि जो समुद्रगुप्त था उसको कवि वगैरह बहुत पसंद थे, यानी कि गाना वगैरह पसंद था, इसलिए इसको कवि राज भी कहा जाता है, ठीक है। कुछ बुक जो है इंपॉर्टेंट, समुद्रगुप्त के टाइम पीरियड में? तो देखिए हरिसेन ने लिखी थी प्रयाग प्रशस्ति। किसके टाइम पीरियड में? समुद्रगुप्त के टाइम पीरियड में। तो ये आपको याद रखना है, ओके। और इलाहाबाद का पिलर जो है इसमें समुद्रगुप्त की जो भी उपलब्धियां हैं उसको वर्णित किया गया है। तो पीछे जस्ट हमने यही क्वेश्चन पढ़ा था, ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए चंद्रगुप्त सेकंड, ओके, जिसको विक्रमादित्य भी कहा जाता है, और इसके दरबार में नौ रत्न थे, जैसे कि कालिदास, धन्वंतरी, और धन्वंतरी को आयुर्वेद का ज्ञाता भी बोला जाता है, ओके। वारामीरा जिनको एस्ट्रोनॉमर एंड मैथमेटिशियन कहा जाता है, ओके, तो वारामीर एस्ट्रोनॉमर एंड मैथमेटिशियन, ओके। और आपने विक्रम बेताल की कहानियां देखी होंगी, ठीक है। सो विक्रम बेताल जो थे ना वो भी चंद्रगुप्त के जो नौ रत्न थे इसमें से ही आते थे, ठीक है। चाइनीज ट्रैवलर आया था चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि विक्रमादित्य के टाइम पीरियड में, कौन? फहायान, ओके, तो फहायान, ओके। तो देखिए विक्रम बेताल और फाह्यान, तो विक्रम बेताल को देख के फन आता था ना, अगर आपने देखी होगी स्टोरी, ओके, तो एक राजा के पीठ पे एक बेताल टाइप बैठा रहता था, इस टाइप की कहानियाँ थी, ठीक है। तो विक्रम बेताल की कहानी देख के ना फन आया, तो फन यानी कि फहायान, ओके। तो चाइनीज ट्रैवलर फाह्यान आया था चंद्रगुप्त सेकंड यानी कि विक्रमादित्य के टाइम पीरियड में, ठीक है। और देखिए चंद्रगुप्त सेकंड ने ना किसको हराया था, तो इन्होंने हराया था शकों को, ठीक है। तो शकों को हराया था, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए कुमार गुप्त आता है, और कुमार गुप्त ने नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी, ठीक है, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। इसके बाद आए थे स्कंदगुप्त, और स्कंदगुप्त ने हुनों ने सर्वप्रथम 458 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है। तो देखिए हुण थे, इन्होंने भारत पर आक्रमण किया था कौन सी ईस्वी में, तो 458 ईस्वी में। किसके टाइम पीरियड में, तो स्कंदगुप्त के टाइम पीरियड में। लेकिन स्कंदगुप्त ने इनको हरा दिया था, ठीक है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। अब देखिए गुप्त पीरियड का ना जो सबसे लास्ट राजा था, शासक था, वो कौन था, विष्णुगुप्त था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है कि लास्ट शासक कौन था गुप्ता पीरियड का, तो कौन था, विष्णुगुप्त था, ओके। तो ये बात आपको याद रखनी है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज देखिए Aryabhata and Kalidas were in the court of which Gupta emperor. तो आर्यभट्ट और कालिदास किस राज्य सम्राट के दरबार में थे, तो अभी हमने क्वेश्चन पढ़ा किसके दरबार में थे, तो ऑप्शन बी यानी कि चंद्रगुप्त सेकंड, राइट। तो ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer. Next question is the last recognise king of the Gupta line was, तो गुप्त वंश के अंतिम स्वीकृत सम्राट कौन था, तो अंतिम स्वीकृत सम्राट कौन था यानी कि बहादुर, तो कौन था, विष्णुगुप्त। सो ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer, right. Next question is which empire is regarded at the golden age of Hinduism. किस साम्राज्य को हिंदुत्व का स्वर्ण युग कहा जाता है, तो कौन से साम्राज्य को कहा जाता है, तो गुप्ता को कहा जाता है। So option D is the correct answer, right. Next question is the Gupta rulers impose the fine called dash which was a plough tax paid by every cultivator owing a plough. तो देखिए गुप्त शासकों ने जुर्माने को डैश कहा जाता था, जो हल रखने वाले प्रत्येक किसान द्वारा भुगतान किया जाने वाला एक हल कर था, ठीक है। तो देखिए जो भी हल रखता था गुप्त शासक के टाइम पीरियड में, तो उनसे जो गुप्त थे ना वो कर वसूलते थे, तो उस कर को क्या कहा जाता है, ठीक है। तो उस कर को क्या कहा जाता है, तो देखिए ऑप्शन ए यानी कि हलविकारा कहा जाता है, ठीक है। तो हलविकारा यानी कि हलविकार। अब हल रखते थे तो हल से ही देखिए रिलेट हो रहा है हलविकार, ठीक है। तो उस टैक्स का नाम क्या था, हलविकार। जो भी हल रखेगा वो कौन सा टैक्स पे करता था, हलविकार। सो ऑप्शन ए हो जाएगा correct answer, right. Next question is Kamrup is an ancient name of which region of India. तो कामरूप भारत के किस जगह का प्राचीन नाम है? तो देखिए कामरूप किसका नाम है, असम। ओके, सो ऑप्शन डी हो जाएगा असम। तो देखिए कामाख्या मंदिर असम, तो काम कामाख्या, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। Okay, next question is who among the following wrote the basic text of Vaisheshika Darshan यानी कि वैश्विक फिलोसफी। तो निम्न में से किसने वैशेषिक दर्शन का मूल पाठ लिखा है? तो देखिए वैशेषिक दर्शन का मूल पाठ किसने लिखा है, तो कणाद ने लिखा है, यानी कि ऋषि कणाद। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो वैशेषिक फिलोसफी किसने लिखा है, कणाद ने, तो ये आपको याद रखना है। ओके, सो अब हम पढ़ने वाले हैं साउथ इंडिया से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उसे कवर करेंगे और बाकी क्वेश्चंस के थ्रू, ठीक है। तो देखिए हिस्ट्री जो पढ़ते हैं हम अबाउट साउथ इंडिया, तो उसका टाइम पीरियड है हंड्रेड से लेके ट्वेल्व हंड्रेड एडी का, यानी कि हंड्रेड से लेके ट्वेल्व हंड्रेड एटी का, और इसको दो पार्ट में हम लोग पढ़ते हैं। तो देखिए हंड्रेड से लेके थ्री हंड्रेड एडी, जिसको संगम काल यानी कि संगम एज कहा जाता है, और इस संगम एज में तीन जो डायनेस्टीज थी उसे हम पढ़ते हैं, चेर, चोला एंड पांड्या, ठीक है। दूसरा पार्ट में जो डिवाइड किया गया है 500 से लेके 1200 एडी में, जिसमें हम पढ़ते हैं साउथ इंडिया के डायनेस्टीज के बारे में, पल्लव, राष्ट्रकूट, चालुक्य, चोला, ठीक है। हिस्ट्री जो है साउथ इंडिया की, इन दोनों को ही मिला के पढ़ते हैं, बट इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, एक संगम एज और दूसरा डायनेस्टीज ऑफ साउथ इंडिया, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे संगम काल। ओके, तो संगम काल देखिए मिला के बना है चेर, चोल, पांड्या को, और संगम का मतलब क्या होता है ना, तो देखिए सभा, ठीक है। तो देखिए जिस तरीके से बौद्ध सभा हुई थी वैसे ही सभा हुई थी किससे रिलेटेड, तो संगमों से रिलेटेड। ओके, और किसने ये सभा कराई थी, तो पांड्या ने कराई थी, ठीक है। तो देखिए तीन जो है ना वो संगम हुई थी। ओके, सो प्रथम संगम कहाँ पे हुआ था, मथुरा में हुआ था, और इसको अध्यक्ष कौन थे, तो देखिए इसके अध्यक्ष थे ऋषि अंगीतियार। ओके, द्वितीय संगम जो हुआ था ये कपाटपुरम अलेवे में हुआ था। ओके, और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, तो तोलाक पियार। और तृतीय संगम जो हुआ था ये मदुरा में हुआ था ये भी, और इसके अध्यक्ष कौन थे, तो नकी कार थे, ठीक है। तो देखिए चेर, चोल, पांड्या जो थे ना इनके कुछ सिंबल भी थे। तो चेर का सिंबल देखिए क्या था, धनुष था। चोल का देखिए शेर था, एंड पांड्या का क्या था, तो मछली था, ठीक है। तो चेल, चोर, पांड्या जो है ना इनको संगम एज में पढ़ा जाता है।
हंड्रेड से लेके थ्री हंड्रेड एडी के बीच में। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ना आपको याद रखना है। अब कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनके राजाओं से रिलेटेड, ठीक है, तो ये हम पढ़ लेते हैं। तो देखिए सबसे पहला है चेर, ओके। तो चेर देखिए ये ओल्डेस्ट है पूरे संगम एज, ठीक है। तो संगम एज में जो भी हम चेर चोल पांड्या पढ़ते हैं ये सबसे पुराना है कौन सा, चेर, ठीक है। और चेर जो है ना ये ओल्डेस्ट नेम है किसका, केरला का, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और चेरों ने जो अपनी कैपिटल बनाई थी वो बनाई थी वंजी या करूर, वंजी या करूर, ठीक है। दो फेमस किंग के बारे में हम इसमें पढ़ते हैं। तो देखिए शेन गुतवन, ठीक है, तो इनको क्या कहा जाता है, शेन गुतवन, जिसको रेड चेर कहा जाता था। एंड दूसरा जो किंग है किंग अधिगमन, ठीक है, जो साउथ इंडिया का, जिसने साउथ इंडिया में शुरू की थी शुगर केन की फार्मिंग, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है दोनों किंग के बारे में, एक है शेन गुत्तवन और दूसरा है किंग आदिगेमन, ओके, और जिसने स्टार्ट किया था साउथ इंडिया में शुगर केन की फार्मिंग। दूसरा देखिए चोल में पढ़ते हैं हम, तो चोल की जो कैपिटल है वो कौन थी, मंतूर उरावूर यानी कि तंजावुर। तो मंतूर, उरायूर और तंजावुर जो था चोर की कैपिटल्स थी। दो फेमस किंग पढ़ते हैं हम इसमें, ठीक है, और बाकी जो अदर किंग्स है वो हम क्वेश्चंस के थ्रू अभी पढ़ेंगे। तो देखिए करिकाल, ओके, जो कावेरी रिवर पर जिसने एक डैम बनवाया था 160 किलोमीटर का, ओके, एंड कावेरी पट्टनम पोर्ट भी इसने डेवलप किया था, ठीक है। दूसरा जो किंग है वो है एलारा, ओके, जिसने श्रीलंका पर राज किया था अप टू 50 इयर्स तक, ठीक है, तो 50 सालों तक राज किया था। तीसरा जो देखिए पांड्या है, और पांड्या का जो फेमस किंग है वो कौन है, नोडियान, पांड्या नोडियान, ठीक है। तो पांड्या नोडियान, तो जो पांडा वगैरह होते हैं नोटी होते हैं ना, आपने देखा है कार्टून वगैरह में, तो नोटी नोडियान, ठीक है, तो नोडियान हो जाएगा। कैपिटल क्या थी, मदुरई थी, ओके। और ये जो फेमस था ना पांड्या, तो ये फेमस था अपने मोती के लिए, ठीक है, तो फेमस फॉर मोती। तो ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, छोटे छोटे चेर चोल पांड्या, ठीक है, ये बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ये याद रखना है, राइट। नेक्स्ट है आप देखिए, अब हम पढ़ने वाले हैं डायनेस्टीज ऑफ साउथ इंडिया का। तो देखिए इसका टाइम पीरियड अभी हमने देखा 500 से लेके 1280 का, और इसमें कौन कौन आता है, तो पल्लव, राष्ट्रकूट, चालुक्य और चोला, ठीक है। तो देखिए चालुक्य को भी ना कई सारे पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, यानी कि तीन पार्ट्स में, वातापी चालुक्य, वेंगी चालुक्य एंड कल्याणी चालुक्य, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हम पल्लव के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसको देख लेते हैं। तो देखिए पल्लव का जो फाउंडर था ना वो कौन था, सिंह विष्णु था, ठीक है। तो जो पल्लव डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, वो कौन थे, सिंह विष्णु, ठीक है, पल्लव सिंह विष्णु, ठीक है। तो देखिए जैसे ही सिंह आएगा ना, शेर आएगा, तो हम अपने घर का पल्ला भाई फट से भेड़ लेंगे। तो पल्लव का फाउंडर कौन था, सिंह विष्णु, ठीक है। कैपिटल थी इसकी कौन सी, कांची, तमिलनाडु। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि पल्लव की कैपिटल क्या थी, तो कांची यानी कि तमिलनाडु, ओके। कौन सा रिलीजन ये लोग अपनाते थे, ठीक है, तो वैष्णव। राइटर जो थे देखिए एक भारवी, जिन्होंने एक महाकाव्य लिखा था किरातुर जूर्नियम। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है। ओके, और पल्लव का जो सिंह विष्णु है इन्होंने कंस्ट्रक्ट कराया था वाराह टेम्पल, ठीक है, क्या नाम है? Varaha temple. Okay, powerful king था जिसने डिफीट किया था चेर चोल एंड पांड्या को, ठीक है। तो चेर चोल पांड्या के बाद ही ये लोग आए थे, चेर चोल पांड्या को इन्होंने डिफीट किया था। ओके, नेक्स्ट है देखिए पावरफुल राजा कौन? नरसिंह वर्मन फर्स्ट, जिन्हें मोस्ट पावरफुल बोला जाता है अमंग पल्लव किंग में। ओके, इन्होंने डिफीट किया था पुलकेशिन सेकंड को और टाइटल इन्होंने कौन सा ग्रहण किया था? तो वातापी कोंड। ओके, तो वातापी कोंड जो है इन्होंने टाइटल ग्रहण किया था। कंस्ट्रक्ट किया था रथ टेम्पल ऑफ महाबलीपुरम, ठीक है। तो महाबलीपुरम का जो रथ टेम्पल है इसको कंस्ट्रक्ट करवाया था किसने? नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने, ठीक है। तो नरसिंह वर्मन फर्स्ट महाबलीपुरम, ठीक है। तो नरसिंह, ठीक है, तो नर कैसा है? बिल्कुल सिंह जैसा है महाबली। तो महाबलीपुरम का टेम्पल किसने बिल्ड करवाया था? नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने। ओके, नरसिंह वर्मन सेकंड जो थे इन्होंने डेवलप करवाया था Mukteshwar temple and Baikunth Parmala temple, ठीक है। तो बैकुंठ टेम्पल और मुक्तेश्वर टेम्पल किसने डेवलप करवाया था? तो नरसिंह वर्मन सेकंड ने, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट रिलेटेड टू पल्लव आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देखिए उत्तर भारत में प्रचलित मंदिर वास्तुकला की शैली कौन सी है? तो which is the style temple architecture prevalent in North India. तो देखिए नॉर्थ इंडिया में कौन सा वास्तुकला फेमस है? तो नॉर्थ इंडिया में फेमस है नागर शैली। सो ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो देखिए हिंदू जो रिलीजन है ना, इसमें जो मंदिरों का निर्माण होता है वो तीन प्रकार से होता है, तीन टाइप की शैलियों से होता है, नागर, द्रविड़ और बेसर शैली। ओके, तो कौन सी तीन टाइप की शैली है जिनसे मंदिर का डेवलपमेंट होता है, मंदिर डेवलप किए जाते हैं हिंदू रिलीजन में? तो Nagar, Dravid and Besar style. Okay, Nagar जो है नॉर्थ इंडिया का फेमस है एंड जो द्रविड़ है ये साउथ इंडिया का फेमस है और बेसर जो है ना इन दोनों की मिक्स शैली है, ठीक है। तो N for Nagar North India और द्रविड़ साउथ इंडिया का, ठीक है, द्रविड़ साउथ इंडिया। ओके, तो देखिए द्रविड़ दक्षिण और दक्षिण यानी कि साउथ, तो साउथ इंडिया का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? तो who build the sun temple of Konark. तो देखिए कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? तो किसने बनवाया था? नरसिंह देव प्रथम ने। ओके, और ये क्वेश्चन तो आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा, सो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो पूरी उड़ीसा में है ये टेम्पल जिसको कोणार्क का विशाल सूर्य देव का मंदिर कहा जाता है। नरसिंह देव वर्मन ने इनको बनवाया था और इसी को ही क्या कहा जाता है? काला पैगोड़ा यानी कि ब्लैक पैगोड़ा भी कहा जाता है, ठीक है। इस मंदिर में देखिए 24 पहियों को साथ में सूर्य देवता को रथ में दिखाया गया है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुष्यभूति जिन्होंने थानेश्वर से शासन किया था डैश राजवंश के राजा थे। अब Pushyabhuti who ruled from Thaneshwar who was the founder of dash dynasty. Okay, तो कौन से डायनेस्टी के राजा थे पुष्यभूति, ठीक है। तो आपको याद रखना है ऑप्शन बी यानी कि वर्धन वंश, ठीक है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर।
अब देखिए, अब हम पढ़ लेते हैं कौन सा वंश, वर्धन वंश के बारे में। तो देखिए जैसे ही गुप्ता पीरियड खत्म होता है ना, तो नॉर्थ इंडिया में कौन आ जाता है, वर्धन वंश आ जाता है, ठीक है। वर्धन वंश का फाउंडर कौन होता है, पुष्यभूति होता है, ओके। और देखिए पुष्यभूति को फाउंडर माना जाता है किसका, वर्धन वंश का। लेकिन अगर आपसे एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि वास्तविक फाउंडर कौन था, यानी कि रियल फाउंडर किसको माना जाता है, तो आपको याद रखना है प्रभाकर वर्मन को रियल फाउंडर माना जाता है, ठीक है। नॉर्मल आपसे पूछा जाए तो आपको टिक करना है पुष्यभूति, बट अगर आपसे पूछा जाए कि वास्तविक फाउंडर कौन था, तो कौन था, प्रभाकर वर्मन था। कैपिटल ना क्या रखी थी, तो थानेश्वर रखी, इसके बाद ना कन्नौज कर दी, तो थानेश्वर से कन्नौज कर दी, ठीक है। अब देखिए प्रभाकर वर्मन का जो चाइल्ड था कौन था, हर्षवर्धन, और इसने ना तीन बुक लिखी थी, कौन सी, नागनंद प्रियदर्शिका और रत्नावली, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि नागनंद प्रियदर्शिका और रत्नावली किसकी बुक है, तो आपको याद रखना है हर्षवर्धन की, ठीक है। तो इसने खुशी खुशी में ना बहुत ही हर्ष में इसने बुक लिख दी, कौन सी, नागनंद प्रियदर्शिका और रत्नावली। तो देखिए हर्ष में आ गया, क्यों हर्ष यानी कि खुश, बहुत खुश हो गया, क्यों, क्योंकि इसको एक नागमणि मिल गई, और नागमणि क्या है, एक तरीके से रत्न है, तो रत्न है, है ना, तो रत्न है तो जिसके दर्शन सब लोग करना चाह रहे हैं, तो दर्शन सब लोग करना चाह रहे हैं यानी कि Priyadarshika, okay. So Nagananda Priyadarshika and Ratnavali किसने लिखी है, हर्षवर्धन ने लिखी है। तो हर्ष से ही रिलेट करके आपको ये तीनों बुक्स याद रखनी है, राइट। अब देखिए हर्षवर्धन ने ही ना स्टार्ट किया था जो प्रयागराज में मेला होता है हर पाँच साल पे इस चीज़ का, ठीक है। इसने वॉर लड़ा था पुलकेशिन द्वितीय के साथ और हर्षवर्धन का वॉर हुआ था नर्मदा रिवर पर, ओके। चाइनीज ट्रैवलर जो हर्षवर्धन के टाइम पीरियड में आया था, कौन आया था, तो देखिए हेन सांग आया था, जिसको प्रिंस ऑफ पिलग्रिम कहा जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है हेन सांग आया था जो एक चाइनीज ट्रैवलर था, प्रिंस ऑफ पिलग्रिम कहा जाता है। अभी हमने पीछे देखिए गुप्ता पीरियड में पढ़ा था कि विक्रमादित्य के टाइम पे कौन आया था, तो फयायान आया था, ठीक है। तो नौ रत्न थे विक्रम बेताल, तो विक्रम बेताल को देख के फन आया, तो फन यानी कि फयायान, ओके। और देखिए चाइनीज ट्रैवलर वर्धन वंश में कौन आया, यानी कि हर्षवर्धन के टाइम पे कौन आया, तो हेनसांग आया, ओके। तो आपको ये दोनों पॉइंट, वहाँ के ट्रैवलर और यहाँ का वही ट्रैवलर ना बहुत अच्छे से याद रखना है, ट्रैवलर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ओके। अब देखिए हर्षचरित एंड कादम्बरी भी जो है एक बुक है और इसको किसने लिखा है, तो वाणभट्ट ने लिखा है, ठीक है। तो वाणभट्ट जो है हर्षवर्धन के टाइम में ही वहाँ पे दरबार में था, ठीक है। तो याद रखना है आपको। Next question is Harsha moved his capital from dash to dash. तो हर्ष ने, राजा हर्ष ने अपनी राजधानी को डैश से डैश स्थानांतरण की थी, तो कहाँ से क्या की थी, सो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर, अभी हमने पढ़ा था, right. Next question is the famous Chinese traveller Hiuen Tsang visited India during which emperor reign. तो प्रसिद्ध चीनी यात्री हेन सांग ने किस सम्राट के शासनकाल के दौरान भारत की यात्रा की थी, ठीक है। तो कौन से राजा के दौरान, तो ऑप्शन डी यानी कि हर्षवर्धन, अभी हमने पढ़ा था, ठीक है। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो देखिए मेगस्थनीज जो था, ओके, ये सेल्यूकस निकेटर का एक दूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था, ठीक है, और ये पहला ट्रैवलर था, ठीक है, तो याद रखना है आपको जो भारत आया था। बुक जो रिटर्न की थी मेगस्थनीज ने, कौन सी बुक है? इंडिका। ओके, तो इंडिका बुक लिखी थी मेगस्थनीज ने। फयायान आया था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के टाइम पीरियड में और हेन संग आया सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के टाइम पीरियड में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है ट्रैवलर से रिलेटेड आपको याद रखना है। Next question is of the foreign traveller mention in the option below who was the earliest visit India. तो नीचे दे, नीचे दिए गए विकल्पों में उल्लेखित विदेशी यात्रियों में से सबसे पहले भारत आने वाला कौन था? तो सबसे पहले भारत कौन आया था? तो ठीक है, अभी हमने पढ़ा कौन आया था, मेगस्थनीज आया था। ओके, सो ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer, right. Next question देखिए, Vikramshila university was founded by, तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो देखिए इसके संस्थापक कौन थे विक्रमशिला विश्वविद्यालय के? तो कौन था? धर्मपाल, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो विक्रमशिला, ठीक है, अब देखिए कोई शिला है बहुत बड़ी, ओके, तो कहते हैं ना शिला वगैरह की लोग पूजा भी करते हैं, तो वो किससे जुड़ी रहती है? लोगों के धर्म से, तो धर्म यानी कि धर्मपाल, तो ऐसे आपको रिलेट करके याद रखना है, ठीक है। तो देखिए पॉल डायनेस्टी के फाउंडर थे एंड फर्स्ट रूलर कौन था? गोपाल था, ओके। और ये कौन से रिलीजन को मानते थे? तो ये मानते थे बौद्ध रिलीजन को, ठीक है। और इसी का ही पॉल डायनेस्टी का ही एक राजा था धर्मपाल, इसने फाउंड किया था विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को, ठीक है। Next question is who founded Delhi. तो दिल्ली शहर की स्थापना किसने की थी? तो देखिए आपको याद रखना है दिल्ली शहर की स्थापना किसने की थी? तोमर वंश ने की थी, तो ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer, okay. Next is निम्न में से किसने राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना की थी? तो who among the following establish the Rashtrakuta kingdom. अब राष्ट्रकूट किंगडम की स्थापना किसने की थी? तो देखिए किसने की थी? दंती दुर्ग ने, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो देखिए founded by Danti Durga in eighth century by defeating Chalukya king Kirtivarman. तो जो चालुक्य के किंग थे कीर्तिवर्मन, इसी को हरा के, इन्हीं को हराकर, ओके, दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट किंगडम की स्थापना की थी। और देखिए राष्ट्रकूट किंगडम की कैपिटल क्या थी उस टाइम? तो देखिए मालखेत या जिसको मनी खेत भी कहते हैं, ठीक है, तो मालखेत या मान्य खेत, ठीक है, याद रखना है आपको। Next question is Mihir Bhoj was the ruler of. Mihir Bhoj शासक था, तो देखिए मिहिर भोज शासक था कहाँ का? तो प्रतिहार का शासक था, ठीक है, याद रखना है आपको, ठीक है। तो मिहिर भोज जो था was the ruler of Gurjar Pratihara, right. Next question is Khajuraho का स्मारक समूह किस राजवंश से संबंधित है? तो Khajuraho group of monuments are attributed to which dynasty, ठीक है, तो खजुराहो कौन सी डायनेस्टी से रिलेटेड है? हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि चंदेल डायनेस्टी। कैसे याद रखेंगे? तो देखिए खजुराहो यानी कि राह लिखा है ना यहाँ पे, खजुराहो यानी कि राह, ओके, तो राह में क्या लगा है? तो राह में लगे हैं चंदन के पेड़, तो राह में लगे हैं चंदन के पेड़, तो चंदन यानी कि चंदेल, ओके, सो चंदेल वंश के शासकों से रिलेटेड है खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स, ठीक है।
ऐसे आप इसको याद कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Madhya Pradesh Khajuraho temple is related to which religion? तो मध्य प्रदेश में खजुराहो समूह के स्मारकों में किस धर्म के मंदिर है? तो ठीक है, तो किस धर्म के मंदिर है? तो कौन से धर्म के मंदिर है? हिंदू एंड जैन दोनों धर्म के, ठीक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा correct answer, right. Next question is the famous Vishnu temple at Angkor Wat in Cambodia was built by. तो कंबोडिया में स्थित अंकोर वाट का सुप्रसिद्ध विष्णु मंदिर किसने बनवाया था? तो देखिए किसने बनवाया था, तो ऑप्शन बी हो जाएगा सूर्यवर्मन, ठीक है। तो देखिए अंकोर वाट जो टेम्पल है इसको कंबोडिया के सूर्यवर्मन तृतीय द्वारा बारहवीं शताब्दी में बनवाया गया था, ठीक है। उसके स्टार्टिंग में कौन सी राजधानी? यशोधर, जो पूर्व वर्तमान अंगकोर में इसको बनवाया गया था, ठीक है। कौन से भगवान जी से रिलेटेड है? तो विष्णु भगवान जी से रिलेटेड है। ये द्रविड़ शैली पे इसको बनवाया गया था और ये जो टेम्पल है विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर का समूह है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ना आपको याद रखना है, राइट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चोल साम्राज्य का एक उदाहरण है? Which of the following is an example of a Chola empire temple? जो चोला एम्पायर टेम्पल है एक, ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा एरावतेश्वरा मंदिर, यानी कि ऑप्शन ए, ओके। तो इसको बिल्ड करवाया था चोला राजा राजा राज चोल सेकंड ने, ठीक है। तो राजा राज चोल सेकंड ने बिल्ड करवाया एरावतेश्वर मंदिर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ओके। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, okay. Next question is, Nataraj की कांस्य प्रतिमा किसके शासन के दौरान निर्मित की गई थी? तो during whose reign was the bronze statue of Nataraj made, ठीक है। तो नटराज की मूर्ति बनाई गई थी ब्रॉन्ज की, तो आपको याद रखना है करेक्ट आंसर चोला जो वंश था साम्राज्य था उसके टाइम पीरियड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए मैच द फॉलोइंग, ओके। तो यहाँ पर देखिए टेम्पल दे रखा है, कौन सा टेम्पल कहाँ पर है आपको मैच करना है। तो बृहदेश्वर टेम्पल देखिए कहाँ पे है, तो बृहदेश्वर टेम्पल है तमिलनाडु में। दिलवाड़ा का मंदिर कहाँ पे है? राजस्थान में। लिंगराज मंदिर कहाँ पे है? उड़ीसा में। हम्पी के स्मारकों का समूह कहाँ पर है? तो कर्नाटका में, ओके। सो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, यानी कि ए का टू, बी का फोर, सी का वन एंड डी का थ्री, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन इज, मेगुड़ी मंदिर किस वर्तमान राज्य में स्थित है? तो in which present day state will you find the Meguti temple, okay. तो मेगुड़ी टेम्पल आपको प्रेजेंट में कौन से राज्य में देखने को मिलेगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि कर्नाटका, ठीक है। तो कर्नाटका हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तो देखिए मेगुड़ी जो मंदिर है कर्नाटक के बीजापुर जिले में स्थित है। किसने इसको बनवाया था? तो पुलकेशिन सेकंड के जो मंत्री थे उन्होंने इसका निर्माण करवाया था चालुक्य की वास्तुशैली में, ओके। और एक ये महत्वपूर्ण जैन मंदिर है। कैसे आप याद रखोगे कि मेगुड़ी टेम्पल है कर्नाटका में? तो देखिए यहाँ पे मेगुड़ी, मैं गुड़ी यानी कि मैं गुड़िया है ना। तो जब बच्चे छोटे होते हैं ना, लड़कियां गुड़िया होती हैं तो बहुत ज़्यादा नाटक करती हैं, मम्मी ये नहीं चाहिए वो नहीं चाहिए, नाटक करती हैं, तो नाटक कर्नाटका, ठीक है। तो गुड़िया लोग जो होती हैं, छोटे बच्चे वगैरह लड़कियां, तो बहुत नाटक करती हैं, मम्मी ये नहीं चाहिए वो नहीं चाहिए, तो नाटक यानी कि कर्नाटका, ठीक है। ऐसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट है देखिए अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो वेयर आर अजंता गुफा लोकेटेड? तो देखिए ये कहाँ पे लोकेटेड है?
ऑप्शन ए महाराष्ट्र में लोकेटेड है। ओके, महाराष्ट्र के औरंगा औरंगाबाद में कौन से रिलीजन से रिलेटेड है? तो बौद्ध रिलीजन से। सो ऑप्शन ए हो जाएगा correct answer. Next question is Elephanta की गुफाएं मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस देवता को समर्पित है? The caves of Elephanta are predominantly dedicated to which of the following deities? Okay, तो कौन से भगवान को ये डेडिकेटेड है? तो लॉर्ड शिवा को, ठीक है। सो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग. ओके, और यहाँ पर फिर से टेम्पल दे रखा है, आपको मैच करना है। तो सोमनाथ का टेम्पल कहाँ पे है? तो सोमनाथ का टेम्पल है गुजरात में, राइट। कामाख्या टेम्पल कहाँ पे है? असम में। रामनाथ स्वामी टेम्पल कहाँ पे है? तमिलनाडु में। एंड महाबोधि टेम्पल कहाँ पर है? तो ये है बिहार में ही, ठीक है। तो देखिए सोमनाथ टेम्पल बहुत फेमस है, कामाख्या टेम्पल बहुत फेमस है, रामनाथ स्वामी टेम्पल आप कैसे याद रखोगे? तो देखिए ये भी वैसे बहुत फेमस टेम्पल है। तो रामनाथ स्वामी, तो स्वामी रामनाथ यानी कि राम जी से हर कोई मिलना चाहता है, तो मिल तमिलनाडु, ठीक है। और महाबोधि टेम्पल बिहार, ठीक है। तो जिसके पास महाबुद्धि है ना, तो वो कभी भी हार नहीं मानेगा खुद में, तो महाबुद्धि है तो हार नहीं मानेगा, सो बिहार हो जाएगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए का थ्री, बी का वन, सी का टू एंड डी का four, right. Next question is who is the author of Malavika Agnimitram? तो मालविका अग्निमित्रम के लेखक कौन है? तो देखिए मालविका अग्निमित्रम के लेखक हैं कालिदास। ओके, तो ये बात आपको याद रखना है, मालविका अग्निमित्रम। अब देखिए अग्नि लिखा है तो आग, और आग में ना चाहे कोई भी जाए, चाहे वो मित्र जाए, चाहे कोई भी माल जाए, कुछ भी जाए, तो वो जल ही जाता है और जलने के बाद पूरा काला हो जाता है। तो बस आपको याद रखना है कि आग में चाहे कोई भी माल जाए, चाहे कोई भी मित्र अगर गलती से गिर जाता है, कुछ भी हो जाता है आग में, तो वो चीज़ ना काली हो जाती है, तो काली कालिदास, ठीक है। तो इस तरीके से रिलेट करके आपको ये याद रखना है। ओके, एंड ये जो मालविका अग्निमित्रम है ना, तो ये एक संस्कृत नाटक है और इसमें मालक देश की राजकुमारी मालविका तथा विदिशा के राजा अग्निमित्र के प्रेम और उनके विवाह का वर्णन इसमें किया गया है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज गीत गोविंद के रचयिता कौन है? Who is the author of Great Govind? तो गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो कौन है गीत गोविंद के रचयिता? जयदेव। सो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो गीत गोविंद, तो गीत गा रहे हैं और गीत में क्या गा रहे हैं? जय हो जय हो, तो जय हो यानी कि जयदेव, ठीक है। ऐसे आपको याद रखना है। अदर बुक्स जो देखिए, अभिज्ञान शकुंतलम जो एक ड्रामा है, इसको भी किसने लिखा है? कालिदास ने लिखा है। राजतरंगिणी इसको लिखा है कल्हण ने। पृथ्वीराज रासो इसको लिखा है चंदर बरदाई ने और मेघदूत लिखा है कालिदास ने, ठीक है। तो देखिए जितनी भी एंशिएंट बुक्स हैं इंपॉर्टेंट, उसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप वहां से देख के सारे ट्रिक के थ्रू याद कर सकते हैं। Okay, next question is the first important ruler to emerge from the Chola dynasty was. तो चोल राजवंश से उभरने वाला पहला महत्वपूर्ण शासक कौन था? तो देखिए पहला महत्वपूर्ण शासक कौन था चोल राज्य से उभरने वाला? तो ऑप्शन बी यानी कि राज राज चोल, ठीक है। तो राज राज चोल हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चोल राजवंश के इंपॉर्टेंट शासक राज्य चोल जो है, इनका शासनकाल था 985 से लेके 1015 ईस्वी तक। ओके, इनका रियल नेम देखिए क्या था, तो अरिमोली वर्मन था, अरिमोली वर्मन, ठीक है। तो राजराज अली मौरी वर्मन, और इन्होंने ही स्थानीय सेना तथा विशाल नौसेना का गठन भी किया था, ठीक है। तो आपको याद रखना है स्थानीय सेना और विशाल नौसेना का भी गठन किसने किया था, तो राजा राज चोल ने, ओके, याद रखिएगा। Next question is which of the following is the only correct pair as described by Chola inscription. तो निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी एकमात्र सही जोड़ी है जिसे चोला शिलालेखों द्वारा वर्णित की गई है, ठीक है। तो चोला शिलालेखों द्वारा जिसको वर्णित किया गया है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका पलीचंद्रम जैन संस्था को दान में दी गई भूमि, ठीक है। तो देखिए कुछ जो चीज़ें थी जो चोला डायनेस्टी ने कुछ चीज़ें दान में दी गई थी तो उसके बारे में हम देख लेते हैं। तो देखिए चोल शिलालेखों द्वारा पल्ली चंदम जो एक जैन संस्थाओं को दान में दी गई भूमि थी, ठीक है, तो हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। वृहदे यानी कि ब्राह्मणों को दान में दी गई भूमि थी वृहदे, और देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि वृहदे जो है मंदिरों को उपहार में दी गई भूमि थी, बल्कि ये गलत है, ब्राह्मणों को दान में दी गई थी, ठीक है। वेलन वगाई गैर ब्राह्मण कृषक स्वामियों को दान में दी गई भूमि थी। अब वेलन वेगाई के बारे में कहा जा रहा है कि जो गैर ब्राह्मण थे, ओके, कृषक स्वामियों को ये भूमि दान में दी गई थी। और यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है वेलन वेगई के बारे में कि ये जो है ब्राह्मण कृषक स्वामियों को भूमि दी गई थी, यानी कि जो ब्राह्मण थे बट यहाँ पर गैर जो गैर ब्राह्मण थे उनको दिया गया था, ओके। नेक्स्ट देखिए शाला भोग जो विद्यालयों के रख रखाव हेतु दान में दी गई भूमि के रूप में वर्णित है। और यहाँ पर देखिए शाला वेगई के बारे में क्या लिखा गया है कि जो शाला भोग है ये एक ऐसा लैंड है जो गिफ्ट दिया गया किसको, ब्राह्मण को, ठीक है। तो ये ब्राह्मण को नहीं दिया गया, विद्यालय को दिया गया। So according to given option correct answer क्या हो जाएगा, पली चंदम जो जैन संस्था को दान में दी गई भूमि थी, ठीक है, कहाँ की तरफ से, चोल शिलालेखों द्वारा जो वर्णित की गई है, यानी कि चोल की तरफ से, ठीक है। तो ये बात आपको ना याद रखना है। Next question is which Chola ruler was popularly known as Ganga winner. तो वह कौन सा चोल शासक था जो गंगा विजेता के नाम से प्रसिद्ध है? बहुत फेमस क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो गंगा विजेता के नाम से प्रसिद्ध कौन है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका राजेंद्र चोला फर्स्ट, ठीक है। तो राजेंद्र चोला प्रथम जो है इनको गंगा विजेता कहा जाता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज भारत का कौन सा हिस्सा मुख्य रूप से पल्लव तथा चोल के द्वारा शासक किया गया था? तो देखिए which part of India was mainly ruled by Pallava and Chalukya. तो देखिए पल्लव एंड चालुक्य जो थे ना ये दक्षिण भारत के राजा थे, तो दक्षिण में इन्होंने राज्य किया मेनली, सो ऑप्शन सी यानी कि साउदर्न, ओके, तो याद रखना है आपको। Next question is Mahabalipuram was founded by, तो महाबलीपुरम डैश द्वारा स्थापित किया गया था, तो डैश द्वारा महाबलीपुरम कौन, तो Narasimha Varman, so option B हो जाएगा Narasimha Varman, right. Next question is Dharmaraj Yudhishthir Rath Bhim Rath, Arjun Rath, Nakul Sahdev Rath are four of the Panch Rath at Mahabalipuram. What is the name of the fifth Rath? ठीक है, तो महाबलीपुरम में ना ये पांच टाइप के रथ पाए जाते हैं। पांचवें रथ का नाम क्या है आपको ये बताना है। तो पांचवें रथ का नाम क्या है? द्रौपदी रथ। ठीक है, तो देखिए पांडवों के साथ कौन जुड़ा था? द्रौपदी ही थी, तो द्रौपदी रथ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, तो याद रखना है आपको, right. Next question is, okay, तो देखिए महाबलीपुरम में पंच रथों में धर्मराज युधिष्ठिर रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, नकुल सहदेव रथ और द्रौपदी रथ शामिल है और इसे पंच पांडवों का रथ मंदिर भी कहा जाता है और इसका निर्माण पल्लव काल में हुआ था। ठीक है, तो याद रखना है आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, निम्नलिखित में से पल्लव राजवंश की राजधानी कौन सी थी? Which among the following is the capital of Pallava dynasty? तो पीछे हमने ये क्वेश्चन पढ़ा भी था, पल्लव डायनेस्टी की कैपिटल क्या थी? तो कांची थी, तो कांची यानी कि कांचीपुरम भी कह सकते हैं इसको, तो ऑप्शन डी कांचीपुरम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट इज बादामी किस वर्ष की सबसे पुरानी राजधानी थी? तो Badami was the earliest capital of, ठीक है, तो अर्लीस्ट कैपिटल किसकी थी? बादामी, तो बादामी था चालुक्य, सो ऑप्शन ए हो जाएगा Chalukya. Okay, next question is the Chalukya dynasty ruled on Vatapi which is the modern day Indian state of, ठीक है, तो चालुक्य राजवंश ने वातापी में शासन किया जो आधुनिक समय में डैश भारतीय राज्य में है। तो वातापी कहाँ पर है? तो ये कहाँ पे है? कर्नाटका, तो ऑप्शन सी हो जाएगा कर्नाटका में। ठीक है, next question is which state of India was ruled by the Ningthouja dynasty? तो निंगथौजा राजवंश द्वारा भारत के किस राज्य पर शासन किया गया था? ठीक है, तो देखिए इसके बारे में हमने नहीं पढ़ा, बट आपको ध्यान रखना है। निंगथौजा जो राजवंश था, एक राजवंश आया था, तो इसने कहाँ पर राज किया था, कौन से स्टेट पे? मणिपुर में, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। सो निंगथौजा राजवंश ने मणिपुर राज्य पर शासन किया था। फाउंडर कौन थे? तो देखिए फाउंडर थे राजा नोंगरा लैरल पंख गवा नाइन थर्टी थ्री एडी में। ठीक है, तो याद रखना है आपको, निंगथौजा राजवंश ने मणिपुर राज्य पर शासन किया था। ओके, तो ये एक राजवंश है निंगथौजा, किस पे शासन किया? मणिपुर पे, राइट। सो, आज का ये लास्ट क्वेश्चन था। सो, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं रिलेटेड टू Ancient history वो हमने कंप्लीट कर लिया है। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्प करेगा, राइट। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा। तो अगर आपको pdf चाहिए इस वीडियो का तो आप learn with tricks channel से जुड़ सकते हैं। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.